हेलो एवरीवन, क्या हाल चाल है? मैं आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे। तो आज का टॉपिक है developer ऑप्शन, जो कि हमारे 2022 में बहुत सारे चेंजेस हुए हैं इसमें। तो developer ऑप्शन जो आपको हर एक एंड्रॉयड डिवाइस में देखने को मिल जाता है। कोई भी डिवाइस आप यूज़ कर रहे हैं किसी भी ब्रांड का, कुल मिला के आपके पास एंड्रॉयड डिवाइस सॉरी होना चाहिए। तो ये फीचर सभी में देखने को मिलता है और इसको इनेबल कैसे करते हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको, और नए फीचर कौन से ऐड हुए हैं तो पूरे मैं आपको डिटेल में बताऊंगा। मैं सभी फीचर के बारे में नहीं बताऊंगा, कुछ फीचर नए ऐड हुए हैं, कुछ जो है आप नहीं जानते हैं, उनके बारे में ही यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो आपने मेरा पूरा वीडियो यहाँ पे ध्यान से देखना, बहुत ही इंटरेस्टिंग आज का वीडियो होने वाला है, क्योंकि developer ऑप्शन जो होता है वो एक हाइड रहता है, क्योंकि वहाँ पे ज़्यादा छेड़खानी करेंगे तो आपके डिवाइस में प्रॉब्लम आ सकता है। तो वहाँ पे उसके फीचर जो है उस, उनका जानना आपका ज़रूरी होता है। ये कंपनी ने जो है developer ऑप्शन जो रहता है ये वाला कंपनी से हाइड रखती है। जैसे कि आप देखते हो यहाँ पे कंपनी इस फीचर को ध्यान से देखते हो यहाँ पे, तो लाइट यहाँ पे शो नहीं हो रहा है, हाँ, तो ये कंपनी से हाइड रखती है developer ऑप्शन को, ठीक है। तो इसको शो कैसे करते हैं उसका पूरा डिटेल में बताऊंगा, तो ध्यान से देखना अपना वीडियो। सो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राकेश कुमार और आप देख रहे हैं Rk News Tech चैनल। तो चलिए इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। Developer ऑप्शन 2022, ठीक है। अब नए फीचर्स ऐड हुए हैं तो कुछ लोग नहीं जानते हैं, तो आज हम पूरा यहाँ पे एक्सप्लोर करेंगे, तो ध्यान से देखना अपना मेरा वीडियो। तो developer ऑप्शन को पहले सबसे पहले आप इसको इसे शो कैसे करते हैं पहले मैं आपको यहाँ पे दिखा देता हूँ। जैसे कि यहाँ पे developer ऑप्शन मुझे शो हो रहा है, तो एम आई का कुछ डिवाइसेस में जो है वो एडिशनल सेटिंग में जाके मिलता है, ठीक है। तो सैमसंग में जो आपको ओपन ही मिल जाता है बाहर developer ऑप्शन। इसको हम इनेबल कैसे करेंगे पहले मैं इसके बारे में आपको यहाँ पे दिखाता हूँ, ठीक है। तो उसको इनेबल करने के लिए आपने अबाउट फ़ोन पे जाना है, सॉफ्टवेयर इन्फॉर्मेशन में जाना है, ठीक है। चले गए, फिर उसके बाद आपने जाना है बिल्ड नंबर पे। बिल्ड नंबर शो हो रहा है ना, या फिर आपके पास एम आई नंबर है, कुछ ही हो सकता है, नंबर होना चाहिए बस। यहाँ पर आपने सेवन बार आपने क्लिक करना है करना है। उसके बाद आपको ये पैटर्न मांगेगा, क्योंकि मैंने ऑलरेडी इसे इनेबल करके रखा हुआ है, तो आपने इसे इनेबल कर लेना है, ठीक है। बैक आना है, ठीक है। बैक आने के बाद आप सेटिंग ओपन करेंगे, ठीक है। सेटिंग ओपन करने के बाद आपको नीचे developer ऑप्शन शो हो जाएगा। कुछ डिवाइसेस में आपको बाहर होगा, कुछ डिवाइस में आपको एडिशनल सेटिंग में जाना होगा। कुल मिला के आपने developer ऑप्शन जो है वो फाइंड करना है। अगर नहीं मिलता तो आप ऊपर जाके सर्च भी कर सकते हैं, ये आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो चलिए अब हम जो है developer ऑप्शन को यहाँ पे ओपन करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मैं आपको बहुत ही बड़े बड़े फीचर आप दिखाने वाला हूँ, तो बहुत ही मज़ा आने वाला है, ठीक है। पहला आता है मेमोरी।
तो मेमोरी में जाएंगे तो आपकी फ़ोन की कितनी रैम है यहाँ पे आपको पता चल जाता है। टोटल रैम 7.8 जीबी, मतलब कि आठ जीबी की रैम है, तो आपको पूरी आठ जीबी तो देखने को नहीं मिलती है। अगर बारह जीबी होगी तो आपको ग्यारह पॉइंट कुछ इतना ही दिखाएगा, ठीक है। तो एवरेज यूजेज 62% मेरी एवरेज जो है यूज़ होती है मेरी रैम। अवेलेबल थ्री जीबी यहाँ पे अवेलेबल है, खाली है, ठीक है। फिर मेमोरी यूजेज आप चेक कर सकते हैं यहाँ पे, यहाँ आपको सभी एप्लीकेशन मिल जाएगी जो कि आपकी रैम को यूज़ कर रही हैं। तो सभी एप्लीकेशन आपको देखने को यहाँ पे मिल जाएगी, जैसे कि जितनी भी एप्लीकेशन है सभी यूज़ कर रही हैं, ये आपको वहाँ पे शो हो जाएगा, मेमोरी यूजेस आपको यहाँ पे पता चल जाएगा, ठीक है। उसके बाद जैसे कि बग रिपोर्ट में जाते हैं यहाँ पे, तो ये इंटरेक्टिव रिपोर्ट, फुल रिपोर्ट, यहाँ पे अगर आपके डिवाइस में अगर आप चाहते हैं कि आपको बग रिपोर्ट मिले, फुल रिपोर्ट अगर चाहते हैं तो आप फुल रिपोर्ट भी कर सकते हैं, इंटरेक्टिव चाहते हैं तो इंटरेक्टिव रिपोर्ट भी आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। फुल रिपोर्ट में जो है टोटल ही जितनी भी रिपोर्ट्स आएंगी आपको बग्स की वो सभी शो होगी, लेकिन आप इंटरेक्टिव ही रखना है, आपने ये वाला ऑप्शन ही चूज़ करना है क्योंकि इससे आपकी बैटरी जल्दी कंज्यूम हो सकती है, ठीक है। तो आपने इसे इंटरेक्टिव पे ही रखना है, ठीक है। उसके बाद उसके बाद आता है स्टे अवेक, ठीक है। मैं आपको मेन मेन पॉइंट ही दिखाऊंगा। स्टे अवेक इसका क्या काम है, ठीक है। इसको फर्स्ट टाइम जब हम ओपन करते हैं, इसको ओपन कर दिया, इससे क्या होगा, तो कई बंदे सोचेंगे कि स्टे अवेक क्या होगा। इससे यह होगा कि जब आप अपना फ़ोन चार्जिंग पे लगाएंगे ना, तो आपकी स्क्रीन, अगर आपने फ़ोन को ऑन किया है तो आपका फ़ोन ऑन ही रहेगा। फॉर एग्जांपल आपने इस तरह ऑन रखा है तो चार्जिंग पे लगाया तो आपका ऑन ही रहेगा, आपकी स्क्रीन जो है बंद नहीं होगी, स्क्रीन जो होती है ना आपकी वो बंद नहीं होगी। तो आप यहाँ पे नीचे पढ़ भी सकते हैं, screen will never sleep while charging. जब चार्जिंग पे लगाएंगे तो आपकी स्क्रीन स्लीप मोड पे नहीं जाएगी, ठीक है, आपकी स्क्रीन ऑन ही रहेगी। इससे क्या होगा, आप अगर मान लो आप टॉपिक वगैरह पढ़ रहे हैं, कोई पहरा पढ़ रहे हैं, चार्जिंग लगाया फ़ोन, तो आप ईजिली ऐसे पढ़ सकते हैं, आपकी स्क्रीन ऑफ नहीं होगी, इससे आपको कोई दिक्कत नहीं होने वाली, ठीक है। तो नेक्स्ट फीचर के बारे में बात करते हैं, रनिंग सर्विसेज, ठीक है। तो यहाँ आप view and control currently running services यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे पता चल जाएगा कि अभी कौन-कौन सी सर्विस आपके डिवाइस में रनिंग मोड पे है। जितनी भी एप्लीकेशन होगी यहाँ पे आपको शो हो जाएगी, जितनी भी रनिंग मोड पे है अभी दोस्तों यहाँ पे शो हो रही है ना। तो इसका एक फ़ायदा और है, आप किसी भी ऐप को, किसी भी ऑप्शन को अगर रनिंग मोड पे है तो उसको स्टॉप कर सकते हैं। वो कैसे, जैसे फॉर गैलेक्सी थीम सर्विस आप चाहते हैं कि इसे स्टॉप करना, तो यहाँ से आपको स्टॉप का ऑप्शन भी मिल जाता है। इससे आपका डिवाइस फास्ट हो जाएगा। अब जो भी यहाँ पे आप सिस्टम बंद करना चाहते हैं जो कि रनिंग मोड पे है, तो ये आप यहाँ पे आके आप बंद कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद सबसे मोस्ट एंड इम्पोर्टेंट फीचर कौन सा है, ऑटो अपडेट सिस्टम, जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं। तो बहुत सारे लोग बोलते हैं कि भाई इसका काम क्या है। तो ऑटो अपडेट सिस्टम को जब आप यहाँ से ऑन करते हैं तो कई बार क्या होता है, आप आपके डिवाइस में कोई अपडेट आती है, मान लो, ठीक है, कोई अपडेट आई है तो आप देखेंगे कि आपको कई बार वो शो नहीं होती है अपडेट, आपको पॉपअप शो नहीं होता है, नहीं होता ना। तो आप क्या करेंगे, इसको ऑन करने से क्या फ़ायदा है, जब आप इसे ऑफ रखेंगे तो आप तो तब तो आपको कभी भी अपडेट आपकी फ़ोन की शो नहीं होगी। अगर इसको ऑन कर देंगे ना फिर भी आपको शो नहीं हो रहा है, लेकिन कई बार आप अपना डिवाइस रिस्टार्ट मारते हैं ना, जैसे ही अपना डिवाइस आप रिस्टार्ट करेंगे तो ऑटोमेटिकली आपको अपडेट शो हो जाएगी जैसे ही आप इसे रिस्टार्ट करेंगे अपने डिवाइस, जैसे कि apply update when the phone restarts, ठीक है। तो आपको यहाँ पे अपडेट का ऑप्शन शो हो जाएगा, वो आपको बता देगा कि आपने ये अपडेट डाउनलोड करनी है या नहीं, जो आपकी ओएस अपडेट आती है, ठीक है। उसका डेमो मोड है जिसके बारे में मैंने आपको पहले भी बताया है। तो डेमो मोड का क्या काम है, इसको मैं यहाँ से ऑन करता हूँ, ठीक है। ऑन करने से क्या होगा देखते हैं, फिर नीचे वाला ऑप्शन ऑन करते हैं। तो जो डेमो मोड रहता है ना, यहाँ पे इसे आप ऑन करेंगे, ठीक है। तो ये आपको शो डेमो मोड इसे ऑन कर देंगे। तो इससे पहले क्या होता था, जब यहाँ पे update one U I four point one का अपडेट आया तो ये फीचर वर्क नहीं कर रहा है, मतलब कि डेमो मोड यहाँ पे शो नहीं हो रहा है। जैसे कि मैंने आपको बताया कि अपडेट आने के बाद कुछ चेंजेस हुए हैं, जैसे कि आप पहले अगर आपके device one U I four point zero में अपडेट नहीं हुआ या फिर फोर पॉइंट वन में अपडेट नहीं हुआ है, तो ये फीचर जब आप इसे ऑन करेंगे तो आपकी यहाँ पर बैटरी हंड्रेड परसेंट बताएगा, ठीक है। बेशक आपकी बैटरी नाइन्टी परसेंट है ना अभी मेरी, वो यहाँ पे हंड्रेड परसेंट ही बताएगा। अगर आपका डिवाइस अपडेट नहीं हुआ तो आप यहाँ पे इस ऑप्शन को चेक कर सकते हैं, ये चेंज हुआ है। उसका क्विक सेटिंग developer टाइल्स, चलिए यहाँ पे जाते हैं। यहाँ पे आपको बहुत सारे ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं जो कि आप चाहते हैं कि आपको शो हो, जैसे शो टैप्स, शो टैप्स का ऑप्शन मैंने यहाँ से ऑन किया, नोटिफिकेशन पैनल को नीचे करूँगा तो यहाँ पे शो टैप्स का ऑप्शन यहाँ पे शो हो गया। जैसे मैं यहाँ पे से ओपन करूँगा तो यहाँ पे टैब जैसे कि टच कर रहे हैं तो आपको टैप यहाँ पे शो हो रहा है, तो इसको डायरेक्ट आप टाइल्स में लेके आ सकते हैं। यहाँ पे और भी फीचर है, सेंसर ऑफ का ऑप्शन भी मिलता है आपको, तो अगर आप इसे ऑन करेंगे तो आपके सभी सेंसर्स ऑफ हो जाएंगे आपके डिवाइस के। अगर आप चाहते हैं तो करना चाहते हैं तो आपका इससे आपका कैमरा भी बंद हो जाएगा। इसको ऑन करने के बाद आपका कैमरा भी ओपन नहीं होगा। अगर आप इसे ऑन करेंगे तो किसी को कैमरा देंगे तो आपका कैमरा नहीं होगा ओपन, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक है। तो आप इसे भी यहाँ पे लेके आ सकते हैं, ठीक है। और भी यहाँ पे ऑप्शन है, जैसे कि मैं आपको दिखा देता हूँ यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे चलते हैं, यहाँ पे आपको और भी ऑप्शन, विंडोज एनिमेशन स्केल्स का ऑप्शन मिलता है। यहाँ पे शो लेआउट बॉन्ड्स, इस सभी को आप शॉर्टकट में लेके आ सकते हैं। यह ऑप्शन आपको टाइल्स में मिल जाता है, आप नोटिफिकेशन पैनल में आपको शो हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद नीचे आते हैं you USB debugging. इसको जब आप ऑन करते हैं तो क्या होता है, तो इसका एक बहुत बड़ा काम है, ठीक है। क्या है, जब आप यूएसबी से कोई डाटा लैपटॉप या कंप्यूटर में ट्रांसफ़र करते हैं ना, तो इसको ऑन कर देंगे। उसके बाद आपके डिवाइस में क्या होता है, कई बार रनिंग सर्विसेज रहती है बैकग्राउंड में, उससे आपका जो प्रोसेसिंग या फिर रैम आपकी फुल रहती है, उससे जो आपकी प्रोसेसिंग स्लो हो जाती है। कोई डाटा आप ट्रांसफ़र कर रहे हैं, इसको ऑन कर देंगे तो सभी जो है सर्विसेज बंद हो जाएंगी और आपकी जो डाटा ट्रांसफ़र की स्पीड है ना वो बढ़ जाएगी, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। उसी तरह वायरलेस डिबगिंग आता है, अगर आपने वाईफाई के थ्रू कनेक्ट किया है तो ये भी ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं, इससे आपकी स्पीड बढ़ जाएगी ट्रांसफ़र की वायरलेस के थ्रू, ठीक है। तो इंटरनेट में भी आपका अगर आप वाईफाई या फिर यूज़ करते हैं तो आप इस ऑप्शन को ऑन कर सकते हैं, इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा, ठीक है, है ना कमाल की। उसी तरह आ गया बग रिपोर्ट शॉर्टकट्स का ऑप्शन है ना, इसके बारे में मैंने आपको पहले पीछे भी ऑप्शन आया था। तो इससे क्या होगा, इसको ऑन करने से क्या फ़ायदा है, अगर आपके डिवाइस में बहुत सारे बग्स आ जाएंगे तो वो रिपोर्ट कब शो होगी, show a button in the power menu for taking a bug report. जैसे कि हम यहाँ पे पावर मोड यहाँ पे ऑन करते हैं ना, तो यहाँ पे आपको बग रिपोर्ट का एक ऑप्शन नीचे देखने को मिल जाएगा कि आपको कितने, जैसे कि आप यहाँ पे देखते हो बग रिपोर्ट यहाँ पे आ रही है, ठीक है। तो ये ऑप्शन आपको शो हो जाएगा इस ऑप्शन को ऑन करने के बाद। जैसे इसको बंद कर देते हैं तो देखते हैं अब, तो यहाँ पे हाइड हो चुका है, ठीक है, समझ गए। तो उसी तरह ये वर्क करता है, आपको बग रिपोर्ट जो है देखने को मिल जाती है। उसके बाद नेक्स्ट फीचर के बारे में यहाँ पे बात करते हैं। दोस्तों एक फीचर है यहाँ पे ग्राफिक ड्राइवर का, तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं अगर आप गेमिंग वगैरह खेलते हैं, गेमिंग में आपका इंटरेस्ट है, आप गेम खेलते हैं या कोई भी फ्री फायर, पबजी, बीजीएमआई, कोई भी गेम खेल रहे हैं आप कुल मिला के, तो उसकी आप यहाँ पे ग्राफिक ड्राइवर को सिस्टम ग्राफिक ड्राइवर में लेके आ सकते हैं, जैसे कि मैंने यहाँ से लेके आ गए। उसी तरह यहाँ पे एक और मिलेगा, अगर आप सैमसंग का ये डिवाइस यूज़ करते हैं तो आपको गेम प्लग इन का ऑप्शन मिलता है, इसको भी आप सिस्टम ग्राफिक ड्राइवर में लेके आ सकते हैं। इससे आपकी गेमिंग परफॉर्मेंस में बहुत फ़र्क पड़ेगा, तो इसका आप यूज़ कर सकते हैं। फिर उसको आता है शो रिफ्रेश रेट, इसके बारे में सभी जानते हैं। इसको जब ऑन करेंगे तो आपकी रिफ्रेश रेट शो हो जाएगा कि आपके डिवाइस की कितनी रिफ्रेश रेट है। मेरी 60 है तो यहाँ पे 60 शो हो रही है, अगर आप 120 होगी वन आपको पता चल जाएगा कि आपके डिवाइस की कुल मिला के रिफ्रेश रेट कितना है, ये आपको ऑप्शन बता देता है। तो दोस्तों ये ऑप्शन बहुत ही इंपॉर्टेंट है, वाईफाई सेफ मोड, ये बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, बहुत ही प्रायोरिटी के लिए आपकी, अगर आपकी आप चाहते हैं कि आपका डिवाइस या फिर आप किसी वाईफाई के साथ कनेक्टेड है तो आपका डाटा लीक ना हो, आपका डिवाइस हैक ना हो, तो आप सेफ मोड को यहाँ पे ऑन कर सकते हैं। तो मेरे हिसाब से इस ऑप्शन को आपने ऑन ही रखना चाहिए, क्योंकि आप वाईफाई यूज़ करते हैं, कहीं आप चले गए, कहीं साइबर कैफ़े के बाहर कहीं भी जाते हैं तो आपको वाईफाई मिलता है, तो आप इसे ऑन करके ईजिली मतलब बेफिक्रे होकर बिना टेंशन के नेट यूज़ कर सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं होने वाली है, ठीक है। वाईफाई स्कैन थ्रोटली, इसको भी आप, ये तो ऑन ही रहता ही है, अगर ऑफ है इसको ऑन कर लें, इससे जो आपकी बैटरी जो है कम रिड्यूस होती है और ड्रेनिंग भी कम होती है और नेटवर्क परफॉर्मेंस भी बढ़ती है, जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। बहुत बढ़िया ऑप्शन है, इसको ऑन कर देंगे। मोबाइल डाटा ऑलवेज एक्टिव, ये ऑप्शन मानने वाला है। इसको मैं जब ऑन करूंगा, मान लो कि अगर आप वाईफाई यूज़ कर रहे हैं तो आपका वाईफाई थोड़ा वीक पड़ता है, तो ऑटोमेटिकली आपका जो डाटा है ना आपके सिम का इंटरनेट वो कनेक्ट हो जाएगा और आपकी स्पीड को मेंटेन रखेगा। इससे क्या होगा, आपको ये फ़ायदा होगा कि आपकी स्पीड जो है वाईफाई की बढ़ जाएगी, डाउनलोडिंग की कुल मिला के डाउनलोड की स्पीड यहाँ पे बढ़ जाएगी। तो इसको ऑप्शन आप यूज़ कर सकते हैं। अगर आप ऑफ रखना चाहते हैं तो आप इसे ऑफ भी रख सकते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। डिजेबल एब्सोल्यूट वॉल्यूम, इसको आप डिजेबल कर देंगे तो कई बार क्या होता है कि आप फ़ोन को हेडफोन से कनेक्टेड है तो आप इसे लाउड, इसको आवाज़ बढ़ाते हैं तो आपकी एकदम से आवाज़ ज़्यादा हो जाती है, इससे आपको नुकसान हो जाता है आपके कान का, आपको कान में कुछ प्रॉब्लम हो सकता है, तो आप इस ऑप्शन को ऑन ऑफ कर सकते हैं यहाँ से अगर आप चाहते हैं, ठीक है। ये ऑप्शन भी आपको यहाँ पर देखने को मिल जाता है। यही फीचर है पॉइंटर लोकेशन, जैसे कि मैंने आपको बताया है, तो यहाँ पे जो है पॉइंटर लोकेशन आपकी बता देगा कौन से पॉइंट पे आप इसे क्लिक कर रहे हो। ये पॉइंटर लोकेशन का ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। Screen overlay showing current touch data, कितना आप यूज़ कर रहे हैं तो यहाँ पे आपको शो हो जाता है। तो आप इसे यहाँ पे इसे तो बंद ही रखिए, अगर किसी साथ मस्ती करना चाहते हैं तो आप इसे ऑन कर सकते हैं, ठीक है। तो शो सरफेस अपडेट्स, ये क्या है ऑप्शन, मतलब मुझे बहुत सारे कमेंट्स भी करते हैं बंदे कि यार इस ऑप्शन के बारे में बताइए। तो चलिए हम इसको ऑन करते हैं। तो ऑन करने के बाद आपकी स्क्रीन ब्लिंक कर रही है ना, जैसे ही रिफ्रेश रेट काम करेगा, जैसे आपके डिवाइस का रिफ्रेश रेट काम करेगा ना तो ये ऑटोमेटिक ब्लिंक करेगी। ये दोस्तों जैसे मैं रिफ्रेश रेट आपका ऑन होगा तो स्क्रीन ब्लिंक करना स्टार्ट हो जाएगी। तो आप इसे ऑन करके अपने फ्रेंड के साथ मस्ती भी कर सकते हैं, वो परेशान हो जाएगा भाई मेरे डिवाइस में आखिर हो क्या गया है। तो ये ऑप्शन भी आपको देखने को यहाँ पे मिल जाता है, ठीक है। उसके बाद विंडो एनिमेशन स्केल, इसके बारे में मैंने आपको बताया, आप अपनी एनिमेशन को कम ज़्यादा कर सकते हैं अपने विंडो स्केल, मतलब कि आपकी एनिमेशन स्केल वन एक्स रहता है तो इसे फाइव एक्स करेंगे तो आपके डिवाइस की जो स्पीड है ना वो पहले से बढ़ जाएगी। जैसे कि जैसे यहाँ पे पहले से आपका डिवाइस की स्पीड बढ़ जाएगी, जैसे कि आप यहाँ पे दे सकते हैं। तो आपको यहाँ पे वन एक्स पे ही रखना, अगर आप कम ज़्यादा करना चाहते हैं। उसी तरह ट्रांजिशन, ट्रांजिशन एनिमेशन, इसको भी कम ज़्यादा कर सकते हैं आप। यहाँ से ये भी ऑप्शन देखने को मिलता है। वो एनिमेटर ड्यूरेशन स्केल, इसको एनिमेशन भी आप कम ज़्यादा कर सकते हैं, इससे आपका डिवाइस फास्ट हो जाएगा। अगर पॉइंट फाइव एक्स पे रखेंगे तो और ज़्यादा फास्ट हो जाएगा। तो अपने हिसाब से आप इसे सेट कर सकते हैं। मैं इसे वन एक्स में ही रखूँगा क्योंकि ये बाय डिफ़ॉल्ट बढ़िया रहता है। अगर स्पीड बढ़ाना चाहते हैं तो आप इसका यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों सिमुलेट डिस्प्ले विद कटआउट, मैंने इसके बारे में बहुत समय पहले एक वीडियो भी बनाया था। कॉर्नर कटआउट, मैं यहाँ पे क्लिक करूँगा तो मेरा कॉर्नर यहाँ पे ब्लैक हो जाएगा, हो गया ना, कट हो गया। उसी तरह जो है फॉर एग्जांपल मैं यहाँ पे कुछ और करता हूँ, कहाँ पे है इसको, यहाँ पे मैं डबल कटआउट करता हूँ यहाँ पे, तो बीच में आ जाएगा। अगर आपकी यहाँ पे नोच है तो आप इसे बीच में भी लेके नोच रखना चाहते हैं तो यहाँ पे आ जाएगा। उसी तरह यहाँ पे और भी ऑप्शन मिलता है, जैसे कि कहाँ गया डबल कटआउट, यहाँ पे पंच होल कटआउट का ऑप्शन भी मिलता है। तो यहाँ पे पंच होल, जैसे कि यहाँ पे कैमरा है तो यहाँ पे भी शो हो गया, ठीक है, कटआउट यहाँ पे भी शो हो जाता है। उसी तरह टाल कटआउट करते हैं यहाँ पे तो आपका इस तरह का नॉच बन जाएगा यहाँ पे डिवाइस में, ठीक है। ये हिडन फीचर है, ठीक है ये। उसी तरह यहाँ पे वाटरफॉल कटआउट करते हैं यहाँ पे, तो वाटरफॉल यहाँ पे इनेबल नहीं हो, शायद आपके डिवाइस, कुछ डिवाइस में इनेबल नहीं होता है, कुछ डिवाइसेस में इनेबल हो जाता है, ठीक है। तो ये ऑप्शन भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है। इसको बाय डिफ़ॉल्ट कर देंगे तो आपका नॉर्मल जैसे पहले था वैसे ही हो जाएगा, ठीक है, समझ गए। बाकी इस फीचर को तो आप सभी जानते होंगे, फोर्स डार्क मोड, इसको ऑन करेंगे। अगर आप डार्क मोड यूज़ करते हैं अपने डिवाइस तो सभी एप्लीकेशन में जो है डार्क मोड इनेबल हो जाएगा इसको ऑन करने के बाद। बाकी force four X M S A A ये गेमिंग के लिए है, गेमिंग परफॉर्मेंस बढ़िया करना है, आप डेली गेमिंग करते हैं तो आप इसको ऑन रख सकते हैं, डेली गेमिंग के वालों के लिए जो गेमिंग ज़्यादा यूज़ करते हैं। उसके बाद आपका गेम्स वाला ऑप्शन मिलता है ना, जी पी यू वॉच। तो आप गेम खेलते हैं तो आप चेक करना, गेम खेलते टाइम आप चेक कर सकते हैं कि आपका एफ पी एस कितना वर्क कर रहा है। यहाँ पे मीडियम, लार्ज, अगर आप लार्ज में रखना चाहते हैं तो लार्ज में भी रख सकते हैं, ठीक है। तो गेमिंग टाइम, ये गेमिंग के टाइम आपके काम आता है। लोड, आपके सी पी यू पे कितना लोड पड़ रहा है, मीडियम, लार्ज यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, इसका साइज छोटा बड़ा कर सकते हैं। सी पी यू किस तरह से वर्क कर रहा है गेमिंग मोड में, तो C P U overload, C P, G, G P U load, आपको सभी ऑप्शन यहाँ पे देखने को मिलते हैं। कॉन्टैक्ट्स इंफो मिल जाती है आपको यहाँ पे, surface resolution, driver type, A P I type. तो इसके बारे में मैं डेडिकेटेड वीडियो बना दूंगा। अगर आप गेम वगैरह खेलते हैं ना तो उसके लिए ये काम आता है, जैसे कि आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि गेमिंग सेक्शन में ये आ रहा है, ठीक है, समझ गए। बाकी disable USB audio routing, disable automatic routing to USB audio पहल, मतलब कि ये क्या होता है कि अगर आप जो है डिवाइस अपने यूएसबी से कनेक्ट किया है, आपकी ऑडियो जो है वो रूटिंग मारती है। मतलब क्या होता है कि कई बार आप कोई सॉन्ग वगैरह ट्रांसफ़र कर रहे हैं या वीडियो वगैरह ट्रांसफ़र कर रहे हैं तो क्या होता है कि कई बार बीच में आपकी कुछ प्रॉब्लम आ जाती है, बीच में बग्स वगैरह आ जाते हैं, उससे आपकी साउंड प्रॉपरली नहीं पहुंच पाती है या फिर कट जाती है, आता है प्रॉब्लम कई बार। वैसे तो नहीं आता है, लेकिन कई बार अगर आता है तो आप इस ऑप्शन को यूज़ कर सकते हैं, इससे आपको कोई प्रॉब्लम तो होने वाला नहीं है, लेकिन आप इसे यूज़ कर सकते हैं। बाकी उसके बाद आपको स्ट्रिक्ट, स्ट्रिक्ट मोड इनेबल, इसको आप ऑन करेंगे तो क्या होता है कि कई बार आप बहुत सारी एप्लीकेशन यूज़ कर रहे हैं बैकग्राउंड में, तो क्या होता है कि आपकी एकदम से ऐप जो है क्रैश हो जाती हैं, या फिर आप कोई इंपॉर्टेंट काम कर रहे हैं वो वाली ऐप आपकी क्रैश हो जाती है। लेकिन स्ट्रिक्ट मोड को ऑन करेंगे तो आपके जो बैकग्राउंड में फालतू की एप्लीकेशन है वो ऑटोमेटिकली जो है गायब हो जाएंगी या फिर वो बंद हो जाएंगी। इससे आपको आप इजीली अपना काम कर सकते हैं, तो इसको यूज़ कर सकते हैं। उसी तरह ही आपको डोंट कीप एक्टिविटी का ऑप्शन मिलता है, इसको ऑन करेंगे तो आप अपने फिंगरप्रिंट को रजिस्टर नहीं कर पाएंगे, आपके डिवाइस में कोई भी फिंगरप्रिंट जो है रजिस्टर नहीं कर पाएगा। इस ऑप्शन को आप यूज़ करके एक बार चेक जरूर करें, डोंट कीप एक्टिविटी, ये ऑप्शन आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद ज़्यादा मैं इस वीडियो को लंबा नहीं करूंगा, लास्ट फीचर बताता हूँ आपको, multi window for all apps. All apps में आप वर्ल्ड मल्टी विंडो जो है यूज़, इसको ऑन करने का सभी एप्लीकेशन में मल्टी विंडो आप चला सकते हैं अपने डिवाइस में, तो ये ऑप्शन भी आपको देखने को मिलता है। बाकी अगर आपको कोई ऑप्शन के बारे में जानना है तो आप कमेंट बॉक्स पे कमेंट कर सकते हैं। तो आज का वीडियो यहीं समाप्त करते हैं। So bye bye, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।